ईमानदारी का फल। काफ़ी समय पहले की बात है। प्रतापगढ़ नाम का एक राज्य था। वहाँ का एक राजा था जो बहुत अच्छा था और उसके पास सब कुछ था, लेकिन राजा को एक सुख नहीं था और वो था कि उसके कोई संतान नहीं थी। वो चाहता था कि अब वो राज्य के अंदर किसी योग्य बच्चे को गोद ले सके ताकि वो उसका उत्तराधिकारी बन सके और आगे की बागडोर को सुचारू रूप से चला सके। और इसी को देखते हुए राजा ने राज्य में ये घोषणा करवा दी कि सभी बच्चे राजमहल में एकत्रित हो जाएं। फिर ऐसा ही हुआ। राजा ने सभी बच्चों को पौधे लगाने के लिए एक अलग अलग प्रकार के बीज दिए और कहा कि अब हम छः महीने बाद मिलेंगे और देखेंगे कि किसका पौधा सबसे अच्छा होगा। एक महीना बीत जाने के बाद भी एक बच्चा ऐसा था जिसके गमले में वो बीज अभी तक नहीं फूटा, लेकिन वो रोज़ उसकी देखभाल करता था और रोज़ पौधे को पानी देता था। देखते ही देखते तीन महीने बीत गए और बच्चा परेशान हो गया। तभी उसकी माँ ने कहा कि बेटा धैर्य रखो, कुछ बीजों को फलने में ज़्यादा वक्त लगता है और वह पौधे को सींचता रहा। अब छः महीने हो गए और राजा के पास जाने का समय भी आ चुका था, लेकिन वो बच्चा डरा हुआ था कि सभी बच्चों के गमलों में तो पौधे होंगे और उसका गमला खाली होगा। वो बच्चा बहुत ईमानदार था और सारे बच्चे राजमहल में आ चुके थे। कुछ बच्चे जोश से भरे हुए थे क्योंकि उनके अंदर राज्य का उत्तराधिकारी बनने की प्रबल लालसा थी। अब राजा ने आदेश दिया और फिर सभी बच्चे अपने अपने गमले राजा को दिखाने लगे, मगर एक बच्चा सहमा हुआ था क्योंकि उसका गमला खाली था। तभी राजा की नज़र उस गमले पर गई और उसने पूछा कि तुम्हारा गमला तो खाली है, ऐसा क्यों? तो उस बच्चे ने कहा, लेकिन मैंने इस गमले की छः महीने तक देखभाल की। राजा उसकी ईमानदारी से बहुत खुश था कि उसका गमला खाली है, फिर भी वो हिम्मत करके यहाँ तक आ गया। सभी बच्चों के गमले देखने के बाद उस राजा ने उस बच्चे को सभी के सामने बुलाया। वो बच्चा सहम गया और राजा ने वो गमला भी सभी को दिखाया। उस गमले को देखकर सभी बच्चे जोर जोर से हंसने लगे। राजा ने कहा, शांत हो जाइए, इतने खुश मत होइए। आप सभी के पास जो पौधे हैं वो सब बंजर है। आप चाहे कितनी भी मेहनत कर लें, उनसे कुछ नहीं निकलेगा, लेकिन असली बीज यही था। राजा उसकी ईमानदारी से बेहद खुश था और उस बच्चे को उस राज्य का उत्तराधिकारी बना दिया। लेकिन हमें इस कहानी से क्या सीखने को मिला?
हमारे अंदर ईमानदारी का होना बहुत ज़रूरी है। अगर हम खुद के साथ ईमानदार हैं तो जीवन के किसी न किसी पड़ाव में हम सफल हो ही जाएंगे, क्योंकि हमारी स्थिति सिर्फ हमें ही पता होती है। हम खुद को पागल बनाकर खुद का ही नुकसान करते हैं, इसलिए हमेशा ईमानदार बने रहो।